हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों, चल रहा है पुरुषोत्तम मास, अधिक मास, और इस महीने में ब्रह्म मुहूर्त में उठना और दीपदान करना, संध्याकालीन समय पर दीपदान करना, पूजा उपासना, जप तप, दान ध्यान, पुण्य में अपना थोड़ा सा भी समय दे देना हजारों गुना फल देती है। ठीक है, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। दीपदान की संपूर्ण विधि जो आप घर पर बहुत सरल तरीके से कर पाएंगे वो आपसे शेयर करने वाली हूँ। कैसे करेंगे, कहाँ कहाँ दीप प्रज्वलित करेंगे, किन के नाम पे दीप प्रज्वलित करना चाहिए, कितने बजे करना चाहिए, हर डिटेल्स इसमें आपको मिल जाएगी। सबसे पहले तो आप दीपदान के लिए थाली तैयार कर लीजिए। आप ब्रह्म मुहूर्त में किसी को समय हो पाता है, किसी को शाम को। अच्छा, एक क्वेश्चन और आता है कि मैम मैं तो ऑफिस जाती हूँ तो ना मुझे सुबह समय होता है ना मुझे शाम को, मैं घर आती हूँ आठ बजे के बाद। तो आप आठ बजे के बाद भी दीपदान कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके पास जीवन शैली ऐसे है तो भगवान भी वो देख ही रहे, ठीक है। जो घर पर है वो संध्या काल में दीपदान करे, वो अपना समय मेंटेन करे। जो घर पर नहीं है तो जितने बजे आ रहे उतने बजे करे, बस टाइम को फिक्स रखे। लेकिन देखिए, अगर आप घर पर रहते हैं तो आप समय को बहुत अच्छी तरह से फॉलो करें तभी जो है ना अच्छा रहता है। अब एक क्वेश्चन और आता है कि दीदी दहलीज को जो पूजा आप करती है तो डेली साफ़ करते हैं कि ऐसे ही रह जाते हैं? तो आप अगर आज सुबह पूजा करते हैं तो दोबारा कल सुबह जब पूजा करेंगे तो साफ़ कर लीजिए। अगर आज शाम को पूजा करते हैं और कल शाम को पूजा करेंगे तो फिर दोबारा जब पूजा करने से पहले साफ़ कर लीजिए। देखिए, मेरे भी दहलीज में रेडी था सारे, जो मैंने बनाया था अल्पना वगैरह वो सारे कुछ था और मैंने उसको निकाल दिया अच्छी तरह से। और गीले कपड़े से आप साफ़ कर लीजिए। इस पाउडर को, जो रंगोली पाउडर है दोबारा यूज़ नहीं होती है तो इसको आप गीले कपड़े से निकाल के धो सकते हैं। ठीक है, अब लक्ष्मी प्राप्ति के लिए आपको एक उपाय जो करनी है वो है हल्दी से लिपनी चाहिए। अगर आपके पास हल्दी है तो हल्दी से लिप लीजिए, लेकिन जो हल्दी से आप खाना बनाते हैं वो हल्दी यूज़ नहीं करके अलग से एक डिब्बे में नया हल्दी लेके रखें, उसी हल्दी का यूज़ करें। खाना बनाते वक्त बहुत सारे चीज़ों से हाथ से छुआ जाता है तो कभी भी उस हल्दी का यूज़ नहीं होती है। एक एक छोटे छोटे चीज़ें आपको मैंने डिटेल्स में बता दे रही हूँ, कोई भी प्रॉब्लम रहेगा तो आप जो है ना कमेंट करके लिख सकते हैं, मैं सभी कमेंट्स का उत्तर भी देती हूँ, आप लोगों ने ध्यान किया होगा। इसके बाद अगर आपके पास हल्दी नहीं है किसी वजह से, आपके यहाँ पे गेरू मिट्टी से लिपा जाता है तो आप लाल गेरू मिट्टी से, लाल मिट्टी जिसको बोलते हैं, उससे भी लिप सकते हैं। आपके यहाँ पे गोबर से लिपा जाता है तो आप गोबर से लिप सकते हैं। गोबर बहुत ही शुद्ध होता है, शहरों में नहीं मिलती है, ग्रामीण एरिया में मिल जाता है, तो आप गोबर से भी लिप सकते हैं। इसके बाद कुछ भी रंगोली हो, चाहे आपके पास अगर चावल के आटे का आप अल्पना देते हो या जैसे भी अपनी दहलीज को साफ़ सुथरा करके डिज़ाइन करके सजाना है उस तरह से सजा लीजिए।
अब बहुत लोगों के पास समय नहीं होती है तो वो क्या करेंगे, वो परमानेंट कुछ जो एशियन पेंट्स के कलर आता है उसी से रंगोली परमानेंट बना के रख सकते हैं, वो नहीं ख़राब नहीं होगी। आप स्टिकर्स आते हैं दरवाज़ा के लिए, वो भी लगा के रख सकते हैं, वो भी ख़राब नहीं होगी। कहने का मतलब यह है कि दहलीज आपका सुंदर सुसज्जित और साफ होना चाहिए, ठीक है। दहलीज के साफ़ सुथरा कर लिया, अच्छे तरह से उनको साफ सफाई करने के बाद अब जो है ना हम दीपक प्रज्वलित करेंगे। दहलीज के दोनों साइड में दो दीपक प्रज्वलित किया जाता है। आप चाहे तो घर से जब बाहर निकल रहे होते हैं तब आपके जो राइट साइड होता है उस साइड में एक ही दीपक भी प्रज्वलित कर सकते हैं। अगर किसी वजह से आपको लेफ्ट साइड, दोनों साइड में, बहुत सारे घर ऐसे हैं कि दोनों साइड में दीपक नहीं जला सकते किसी भी वजह से, तो आप घर के राइट साइड में दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। थोड़ी सी फूल दिखा दीजिए, धूप बत्ती दिखा दीजिए। अब ये धूप बत्ती जो है, यही धूप बत्ती आप मंदिर में, दहलीज में, तुलसी में सब जगह दिखा सकते हैं। अलग अलग धूप जलाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो बाती है, जो दीप आपने प्रज्वलित किया, ये दीप वहीं पे रहने देना है, दीप को यहाँ से हटाना नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा दहलीज पूजन इस तरह से होता है। अब दहलीज पूजन हम क्यों करते हैं? क्योंकि दहलीज अगर सुंदर रहता है, सुसज्जित रहता है, सुशोभित रहता है, तो क्या होता है, जो भी बाहर से आते हैं, कोई भी गेस्ट आए, कोई भी आए, तो क्या होता है, उनको बहुत अच्छा लगता है। अब अच्छा लगता है तो लगता है कि घर के बाहर इतने सुंदर है तो अंदर भी जा सकते हैं। ऐसे ही माता लक्ष्मी भी सोचती है कि बाहर इतनी सुंदर है तो घर कितनी सुंदर होंगे, तो ऐसे घरों में माता लक्ष्मी की प्रवेश होती है। इसके बाद आप दो दीपक जो है ना तैयार कर सकते हैं अपनी मंदिर के लिए। मंदिर में एक दीपक तो आपका हमेशा जो जलती है, हमेशा जो शाम को एक दीप धूप होता ही होगा, कोई भी घर में मंदिर जिसके घर में है वो एक धूप दीप तो करते ही है, तो वो एक नॉर्मल जो साल भर आपका चलता है वो दीपक तो प्रज्वलित करनी ही है। दूसरा आपको करना है भगवान विष्णु जी के नाम पर। भगवान विष्णु जी के नाम पर जो दीपक प्रज्वलित करेंगे, अगर समर्थ है, अगर आप समर्थ हो इतना, तो आप घी का करें। घी का दीपक हर मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए सक्षम होता है। संभव नहीं है तो तिल का तेल का करें, वो भी संभव नहीं है तो आपके यहाँ पे जो भी तेल का जलाया जाता है आप उस चीज़ से कर सकते हैं। बस आपके पास भक्ति होना चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई भगवान सबका अवस्था समझते हैं कि हाँ भाई इसके पास इतना ही पैसा है, वो इतना ही कर सकते हैं। लेकिन ऐसा मत करें कि आपके पास भरपूर मात्रा में धन है, दौलत है, आप अपने लिए खर्चा कर सकते हो, बस धूप दीप करने के टाइम पे आपके पास पैसा की कमी हो गई तो ये चीज़ सही नहीं है। आप लोग समझ सकते होंगे कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। परिस्थिति के अनुसार आपको डिसीजन लेना होता है। आपका जैसे सामर्थ्य है भगवान का पूजा आप उस हिसाब से करें, आपको जैसा संभव होगा, ठीक है।
तो एक धूप, एक दीप मैंने मंदिर में जलाया, एक दीप मैंने भगवान विष्णु जी के सामने जलाया। अब एक छोटी सी उपाय मैंने बताती हूँ, ये फुल वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, मैं लिंक दे दूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तुलसी जी के सामने पाँच, सात या ग्यारह दीपक अगर आप डेली प्रज्वलित करते हैं या एकादशी में करते हैं या पूर्णमासी के दिन करते हैं या जैसे मतलब कोई स्पेशल दिन में अगर आप करते हैं या डेली जितने दिन अधिक मास बचा है डेली करते हैं, आपके कोई भी मनोकामना बहुत जल्दी पूर्ण हो जाती है। तुलसी माता के सामने दीप प्रज्वलित करने के टाइम पे तुलसी माता का मंत्र भी आप पढ़े, मंत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोशिश करूंगी दे देने के लिए, ठीक है। ये एक विशेष उपाय था, इसका वीडियो आप देख लेना। तो आज का जो है एक दीपक हम लगाएंगे तुलसी में, ठीक है। तुलसी जी को दीपक से आरती कर लेंगे, धूप दिखा देंगे। धूप मैंने वही यूज़ किया जो मैंने दिल्ली पूजन में धूप लिया, वही धूप से मैंने भगवान को भी धूप दिखाया और अब मैं तुलसी माता को भी वही धूप से दिखाऊंगी, ठीक है। आप चाहे तो अलग अलग धूप यूज़ कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, हम भगवान को थोड़ा सा धूप दिखाएंगे, दीप दिखाएंगे। जल अगर आपने सवेरे दे दिया तो शाम को देने की ज़रूरत नहीं है, देख लेना, क्योंकि वृक्ष जो तुलसी के जो पौधे होते हैं बहुत ज़्यादा जल से ख़राब हो जाती है। तो जल सींचना एक ही टाइम बहुत होता है, अगर बहुत गर्मी है तो ही आप दो बार जल सींचे, ठीक है। जिस जगह पे दीप को रखेंगे उस जगह पे थोड़ी सी अष्टगंधा या हल्दी या चंदन या कुमकुम से थोड़ा सा टीका ही कर लीजिए, थोड़ा सा उस जगह को पूजा कर लीजिए, आसन बना लीजिए, अक्षत डालिए या फूलों की आसन बना के दीप के स्थापित कर दे। अब जो है, है अब हम जो हमारे पितृ होते हैं उनके नाम पे एक दीपदान करेंगे। तो ये घर के जो दक्षिण की हिस्सा होती है उस हिस्से में दीपदान किया जाता है। आपके घर के जो भी दक्षिण वाली पार्ट होगी उसमें कीजिए, ठीक है। इस दीप को खुले आसमान के नीचे दीपदान किया जाता है। अगर आपके पास खुले आसमान नहीं है, जैसे मेरे पास छत नहीं है, छत होता है खुले आसमान के नीचे का पार्ट, मतलब छत या आंगन को माना जाता है, पर मैं यहाँ पे एक फ्लैट में रहती हूँ, यहाँ पे मेरे पास ना छत है ना आंगन आंगन है, यहाँ पे मेरे पास बैल्कनी है। तो बैल्कनी में जो आसमान में खुले आसमान के नीचे जो पार्ट है, जो जिस पार्ट से बैल्कनी सीधी बाहर दिखती है, मैं वहाँ पे प्रज्वलित कर देती हूँ। हाथ जोड़ करके पितृ देवता से क्षमा भी मांग लीजिए कि जो भी हमसे भूल त्रुटि गलती हो जाती है तो आप हमें क्षमा करें, हमारे ऊपर सदा प्रसन्न रहे, आपकी मोक्ष और आगे की मतलब आपके रास्ता आगे की रास्ता क्लियर हो भगवान से, यही प्रार्थना करती हूँ। बस इसी तरह से आपके पितृ के निमित्त जो भी आपके मन में अच्छी बातें हैं, जो भी आप पितृ के निमित्त करना चाहते हैं, उन सभी चीज़ों को, उन सभी इच्छाओं को अपनी पितृ के निमित्त बोले और साथ साथ में क्षमा जरूर मांग ले, क्योंकि पितृ खुश तो सारे खुश, पितृ नहीं खुश होते हैं तो कोई भगवान भी आपका हेल्प नहीं करते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से हमें दीपदान करनी है। घर के अंदर रह के आप इन जगहों पे दीपदान करें, आपका हर इच्छा पूर्ण होती है, घर में सुख शांति समृद्धि आती ही आती है, ठीक है।
तो दोस्तों अधिक मास का संपूर्ण दीपदान की विधि मैं आप लोगों से शेयर किया है। आशा करती हूँ आज के वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। और हाँ, बहुत लोग कहते हैं कि पहले नहीं शुरू किया है तो आप क्या करें, तो पहले नहीं शुरू किया है तो कोई बात नहीं, जब जागो तब सवेरा, अभी कर लो, अभी से आप शुरू कर सकते हो। प्रेयर्स के टाइम पे दीपदान नहीं करनी है, उस टाइम पे आप दीपदान मत कीजिए। घर में सूतक या पातक लगी है तो दीपदान मत कीजिए और अशुद्ध अवस्था में दीपदान नहीं करना चाहिए। अगर आप मल मल त्याग करके आए हैं तो उसी कपड़े में दीपदान मत कीजिए। बिल्कुल साफ साफ कह रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। मल त्याग के बाद कपड़े चेंज करना, हाथ पैर धोना, कुल्ला करना, मुंह धोना बहुत ही ज़रूरी होती है, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखते हुए आपको दीपदान करने, शुद्धता रखें। घर में गंगा जल छिड़क के घर को थोड़ा सा शुद्ध कर ले पहले, उसके बाद दीपदान का आपका ये विधि शुरू करें। अपना मन का जो भी संकल्प है भगवान विष्णु जी के सामने रखें, वो आपके हर मनोकामना पूर्ण करते हैं, ठीक है। आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो कर ही दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। आप लोगों का कमेंट पढ़ना और जवाब देना मुझे बहुत पसंद है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।